पानीपत में प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत मंजूर हुआ एक नामी बिल्डर का प्रोजेक्ट विवादों में घिर गया है। इस प्रोजेक्ट के तहत दिसंबर 2021 में मकानों का कब्जा दिया जाना है। दरअसल कंपनी में अपनी जमीन और हिस्सेदारी का सबूत देने वाले बाबरपुर के अतरचंद मित्तल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कंपनी के दो हिस्सेदार भाइयों पर 36 करोड़ का भुगतान न करने का आरोप लगाया है। मामला हालांकि अभी जिला कोर्ट में है। डेढ़ साल से कोरोना के कारण सुनवाई न होने के चलते दोनों पक्षों में विवाद गहरा गया है।
हमारी पेमेंट 45 करोड़ आज के दिन। न्यायालय में हमारा, हमने कोर्ट में फीस भी लगा दी उसकी, और ये इसलिए फ्लैट 21 दिसंबर की डेट दे दी है पब्लिक को, और हम चाहते हैं भी हमारा उससे पहले पैसा मिल जाए ताकि हम भी अपने आराम से अपना बिजनेस करते रहे।
गौरतलब है कि अतरचंद मित्तल और उसके दो बेटों ने प्रोजेक्ट में पैसा लगाने वाले करीब डेढ़ हजार लोगों से भी धोखा होने का अंदेशा जताया है। बिल्डर कंपनी के दो भाइयों पर मित्तल ने इस प्रोजेक्ट का पैसा एक दूसरे प्रोजेक्ट में लगाने का आरोप भी लगाया, जो कि रेरा के नियमों का उल्लंघन है। बिल्डर कंपनी ने 2018 में प्रोजेक्ट लॉन्च किया, जबकि 2019 में ही हिस्सेदारों में झगड़ा हो गया। ऐसे में इस प्रोजेक्ट में अपनी छत का सपना पाले करीब डेढ़ हजार गरीब लोगों को धक्का लग सकता है।
पुलिस आ गई जिन्होंने पुलिस बुला ली, तो पुलिस ने बोला भी तुम चलो, हम दूसरी पार्टी को बुलाते हैं वहाँ पे। हम चले गए सर पुलिस वालों के कहने से, तो वहाँ पे भी ये नहीं आया और पीछे से हमारा टेंट पाट दिया जी। अब गुंडागर्दी इससे ज़्यादा बड़ी गुंडागर्दी क्या होगी सर? पैसे हमने लेने हैं, हमारी जगह है सर। अब पुलिस वालों के कहने से नहीं आ रहा जी।
अब अगले पास इतनी पहुंच है जी, हम उसका कुछ नहीं, हम उसका मुकाबला नहीं कर पा रहे जी। हमारे तो आप मीडिया हमारा मदद करो।
ऐसे में खुद को धोखाधड़ी का शिकार बताने वाली मित्तल फैमिली ने एडीजी कोर्ट में इस प्रोजेक्ट पर स्टे लगाने की याचिका दायर की हुई है। मामला रेरा पंचकूला में भी जा सकता है। जो भी हो, 2022 तक हर परिवार के सिर पर छत का बीजेपी सरकार का वायदा भी है। यहां तो बिल्डर कंपनी के हिस्सेदार ही आपस में उलझ गए हैं। जिन गरीबों के लिए मकान बन रहे हैं, अभी तो वो भी सामने आ सकते हैं। इस मामले में आरोपी पक्ष की सफाई है कि वो भी दो दिन में इस सारे मामले का खुलासा करेंगे। इस पक्ष ने 19 सितंबर की दोपहर को प्रोजेक्ट साइट पर बदमाशों के हमले का आरोप भी लगाया और वीडियो दिखाया। पुलिस इस सारे मामले की जांच कर रही है। असल में 2018 में मंदी के वक्त शुरू हुआ ये प्रोजेक्ट अब प्रॉपर्टी में तेजी के चलते झगड़े का कारण भी दिख रहा है। पर सवाल वही, एक दो तीन कमरे बुक करवाकर अपनी छत अपना घर का सपना देखने वाले डेढ़ हजार लोगों का आखिर क्या होगा? कैमरामैन राजेश कुमार के साथ देवेंद्र कथूरिया, TOTAL NEWS, पानीपत ब्यूरो।